हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो जैसा आपको पता है कि आज सेलेक्टेड कैंडिडेट्स जो थे IBPS PO mains के, जिनका इंटरव्यू हो चुका है और उनके जो स्कोर है वो आज रिलीज़ किए हैं आईबीपीएस ने अपनी साइट पर। तो यहाँ मैं अपना स्कोर जो है वो शेयर कर रही हूँ। मैं आपको अपने अटैम्प्ट्स भी बताऊँगी कि मेरे क्या अटैम्प्ट्स रहे थे sectional. Okay, so let's start this video. और ये आपको जैसे दिख रहा है यहाँ पर मेरा नाम है, roll number, registration number, date of examination and category general. Okay, so ये मेरा स्कोर है। मैं आपको बताती हूँ मेरे सेक्शनल अटैम्प्ट्स क्या रहे थे और स्कोर क्या रहा, बन रहा था उससे। ओके, तो जो मेरे रीजनिंग में अटैम्प्ट्स थे वो थे ट्वेंटी थ्री, जिसमें से जो तीन क्वेश्चंस थे वो दो मार्क्स के थे और एक क्वेश्चन, बीस जो क्वेश्चन थे वो वन मार्क का था। तो टोटल जो मेरे स्कोर वाइज जो मेरे अटैम्प्ट्स थे वो ट्वेंटी सिक्स मार्क्स का मेरा अटैम्प्ट था और मेरे मार्क्स आ रहे हैं इसमें एटीन पॉइंट फाइव। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं जनरल इकोनॉमी बैंकिंग अवेयरनेस की, जिसमें मेरे अटैम्प्ट्स थे नाइनटीन। उस टाइम में बारह या तेरह क्वेश्चंस को लेकर श्योर थी सिर्फ, क्योंकि जीए मैंने इतना अच्छे से करा नहीं था और बाकी चार पांच क्वेश्चंस पे मैंने रिस्क लिया था। तो यहाँ पर वो रिस्क दिख रहा है कि वो नेगेटिव में गया है और मेरे जो स्कोर बने हैं जीए में वो बने हैं टेन पॉइंट टू फाइव। बात कर लेते हैं हम इंग्लिश की। इंग्लिश इस बार I don't know कैसे इतना अच्छा हो गया। ओके, तो वैसे काफ़ी इजी भी आया था, बहुत अच्छे स्कोर्स मैंने देखे हैं कैंडिडेट्स के, थर्टी प्लस भी हैं। तो मेरे जो इंग्लिश में अटैम्प्ट्स थे, क्वेश्चंस अटैम्प्ट्स थे जो, वो ट्वेंटी फोर थे। ठीक है, और जो स्कोर वाइज अगर मैं बात करूं तो जो चार क्वेश्चन थे वो दो मार्क्स के थे और बाकी जो बीस क्वेश्चंस थे वो एक मार्क का था। तो अगर मैं स्कोर वाइज बताऊं आपको तो मेरे ट्वेंटी एट स्कोर का जो था वो अटैम्प्ट था और यहाँ पर जो मार्क्स है वो ट्वेंटी फाइव पॉइंट फाइव है। इसका मतलब सिर्फ दो क्वेश्चंस गलत हुए हैं, इसलिए यहाँ पर ढाई मार्क्स जो है वो इंग्लिश में कटा है। ओके, बाकी एक्यूरेसी यहाँ पर काफ़ी अच्छी आई है इस बार इंग्लिश में। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं क्वांट्स की। क्वांट्स में मेरे जो अटैम्प्ट्स थे वो थे दस, जिसमें से चार क्वेश्चंस जो थे वो दो मार्क्स के थे और छः क्वेश्चंस जो थे वो एक मार्क का था। तो टोटल जो मेरा स्कोर वाइज अटैम्प्ट हुआ वो हुआ फोर्टीन मार्क्स का और यहाँ पर जो मेरे स्कोर आए हैं वो है इलेवन पॉइंट फाइव। जो लास्ट में अगर मैं बात करूँ अपने डिस्क्रिप्टिव की, जिसमें हमें लेटर और एसे टाइप करना होता है, लास्ट ईयर के कंपेयर में यहाँ पर मेरे तीन मार्क कम है। मैंने अपना लास्ट ईयर का भी स्कोर कार्ड शेयर किया था मेंस का, जिसमें मेरे स्कोर आए थे एटीन पॉइंट टू फाइव, लेकिन यहाँ पर इस बार जो स्कोर मुझे देखने मिल रहा है वो है फिफ्टीन पॉइंट टू फाइव। डिस्क्रिप्टिव के लिए मैं आपको बताऊं, मैंने जो अपना लेटर था मैंने बारह मिनट में कंप्लीट कर लिया था, जो उसकी वर्ड लिमिट थी उसके साथ में काफ़ी अच्छे से लिखा था वो। और जो ऐसे था वो बाकी एटीन मिनट्स में मैंने कंप्लीट किया था, लेकिन वो कंप्लीट नहीं हो पाया था। जो वर्ड लिमिट थी वो इस बार बढ़ा दी गई थी लास्ट ईयर के कंपेयर में। और यहाँ पर ढाई सौ से तीन सौ वर्ड्स के बीच में हमें लिखना था ऐसे, बट मैं वहाँ पर दो सौ वर्ड्स ही लिख पाई। शायद ये एक रीज़न हो सकता है यहाँ पर स्कोर कम आने का डिस्क्रिप्टिव में, जो कि 15.25 आया है। और यहाँ पर जो ओवरऑल जो टोटल मेरे स्कोर बन रहा है वो बन रहा है 81, जो कि फाइनल कट ऑफ से 9.75 अप है। ये इतना कोई ज़्यादा अच्छा भी स्कोर नहीं है और बुरा भी स्कोर नहीं है। इसको, इस स्कोर को एवरेज स्कोर हम कह सकते हैं, क्योंकि सिलेक्शन दिलाने के लिए अब सारा जो, <clears throat> जो कट ऑफ है या जो मेरा ओवरऑल मार्क्स बनेंगे फाइनल में, वो डिपेंड करता है इंटरव्यू पर। इंटरव्यू की भी मैंने आपको रिव्यू वीडियो शेयर की थी लास्ट मंथ जब मेरा इंटरव्यू हुआ था। ओके, जब एक अप्रैल को जो फाइनल रिजल्ट आएगा, होप ही रख सकते हैं जो फाइनल रिजल्ट आएगा उसमें क्या रहता है, सिलेक्शन होता है या नहीं, अगर होता भी है तो प्रेफरेंस मिलती है या नहीं, ये बहुत चीज़ें मैटर करती हैं, क्योंकि स्कोर इतना ज़्यादा अप नहीं है। आप भी अपना स्कोर जो है वो कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपने कितना स्कोर किया है, सेक्शनल या ओवरऑल, जो भी आपको बताना, बताना चाहते हैं आप कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं। ओके, तो इस वीडियो में इतना ही। Catch you on the flip side, till then shine on. Thank you.